आपने अक्सर डॉक्टर्स यहां तक की अपने बड़ों के मुह से भी सुना होगा की रोजाना एक सेब खाना चाहिए क्योंकि इससे शरीर को कई फायदे मिलते हैं. जिस तरह रोजाना एक सेब खाना सेहत के लिए अच्छा होता है, ठीक उसी तरह रोजाना एक केला खाने से और जरूरी मात्रा में खाया जाए तो यह आपके शरीर को कई तरह के फायदे दे सकता है. केले को बेहद सेहत मंद और स्वादिष्ट फल माना जाता है, इसमें कई आवश्यक पोशक तत्व होते हैं, जो पाचन, हृदे स्वास्थे और वजन को नियंतरित रखने में सहाय केले में थाइमिन, रिबोफलेबिन, नियासिन और फॉलिक ऐसेड जैसे कई पोशक तत्व होते हैं, इसके अलावा केले में फाइबर की भी अच्छी मात्रा पाए जाती है, जो की पेट को ठीक बनाए रखने में एहम भूमिका निभाता है, तो अभी तक आप लोगों ने सबस्क्राइब तो कर ही लिया होगा, तो चलिए टाइम को बरबाद न करते हुए इसके अन्य महत्वपूर्ण फायदों के बारे में भी जान लेते हैं, डाइबिटीज रोगियों के लिए यह एक बड़ी समस्या है कि उन्हें कौन से फलो का सेवन करना चाहिए, क्योंकि क केला स्वाद में मीठा होता है तो ज्यादातर लोग केला खाने से बचते हैं, हाला कि कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि मधुमेह रोगियों को केला खाना चाहिए क्योंकि इसमें फाइबर होता है, फाइबर का सेवन बलड शुगर के स्तर को कम करने में मदद करत ह्रिदय रोगों से पीडित लोगों को केले का सेवन जरूर करना चाहिए। केलों में विटामिन C, फाइबर, पोटेशियम, फोलेट और एंटी ओक्सीडेंस होते हैं जो दिल की सेहत बनाए रखने के लिए जरूरी है। जो लोग उच्छे फाइबर वाले अहार का सेवन करते हैं उनमें ह्रिदय रोगों का जोखिम काफी हद तक कम होता है। में उतार चड़ाव की वज़े से परेशान रहते हैं या फिर आपको जल्दी थकान महसूस होने लगती है तो केला का सेवन जरूर करना चाहिए. केले में पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है जिससे शरीर के अंदर रक्त संचार ठीक रखता है. केला आपके शरी लोगों को केले का सेवन जरूर करना चाहिए. केले में अच्छी मात्रा में आयरन भी पाया जाता है जो खून में हीमोगलोबिन बढ़ाने में सहायक होता है.